Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs discuss करने वाले हैं। टॉपिक रहेगा science and technology May month के। तो वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगी आपके लिए, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करें। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ important information. Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही, जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे। ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF. PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप हंड्रेड क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर वन ईयर, एक होगा फॉर टू ईयर।
अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप दो साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात ये है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करती हैं, जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप सभी फ्रेंड्स के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट, जैसे ही आप पेमेंट करने वाले होंगे हमारी एप्लीकेशन में, वहीं पर आपको नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। अगर वहां पर आप Vikas10 कोड डालते हैं तो आपको सीधा 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ Vikas10 आपको कोड उसमें यूज करना है एंड मेरी तरफ से आप सभी के लिए एडिशनल 10% डिस्काउंट। तो जाइए जल्दी से हमारे कोर्सेज को देखिए एंड उसको परचेज कीजिए। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे एक pest resistance variety of soybean की, ठीक है। अभी रिसेंटली एक नई वैरायटी या high yielding variety, high yielding मतलब उससे जो पैदावार होगी, जो प्रोडक्शन होगी वो ज़्यादा होगी, तो हाई यील्डिंग और पेस्ट रेजिस्टेंट एक सोयाबीन की नई आई है जिसका नाम रखा गया MACS 1407, ठीक है। इस वैरायटी का नया नेम, वैरायटी का नेम है MACS 1407। सोयाबीन की वैरायटी रहेगी ये, हाई यील्डिंग है और पेस्ट रेजिस्टेंट है, नाम है MACS 1407, ठीक है। ये न्यू वैरायटी जो है 39 क्विंटल पर हेक्टेयर ग्रो कर सकता है। किसके द्वारा डेवलप किया गया वो देखते हैं, ठीक है। ये डेवलप किया गया by scientist from MACS। MACS क्या है आपका? Maharashtra association for the cultivation of science research institute. और जो इंस्टीट्यूट का नाम रहेगा बेसिकली जो आपको याद रखना है वो है अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट, पुणे में है। उनके साथ मिलके ICAR जो कि Indian council of agriculture research जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, इन्होंने मिलके ये नई वैरायटी सोयाबीन की डेवलप की जिसका नाम है MACS 1407।
तो जो ये नई वैरायटी है ना सोयाबीन की, ये सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी रेड रेन फेड कंडीशंस में, जो कि जैसे आपकी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में हो गई। बेसिकली अगर स्टेट्स की बात करें तो असम, वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं उनके लिए ये बहुत हेल्पफुल रहने वाली है एम ए सी एस 1407, जो कि किसके द्वारा बनाई गई? अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट पुणे में in collaboration with I C R, जिसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। ठीक है, तो ये नई वैरायटी किसकी थी? सोयाबीन की। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे परसिवेरेंस रोवर की, जो कि नासा का मिशन था, कहां पर? रेड प्लेनेट मार्स पर। तो देखो ये कह रहा है कि रिसेंटली अभी जो ये परसिवेरेंस गया था रोवर मार्स पर, इस पे नासा ने एक अपनी एक टेक्नोलॉजी या फिर एक टेस्टिंग प्रोजेक्ट को भेजा जिसका नाम रखा मॉक्सी। मॉक्सी क्या करेगा, वहां पर ऑक्सीजन पैदा करेगा सरफेस पर मार्स के। ऑक्सीजन जो प्लांट इंडिया प्लांट अर्थ पे काम करते हैं ऑक्सीजन प्रोडक्शन का, वो मॉक्सी वहां पर मार्स पे करेगा। ये एक छोटा सा प्रोजेक्ट भेजा, मतलब आप ज्यादा नहीं कह सकते, एक छोटा सा क्यूब कह लीजिए, इतना बड़ा इसको भेजा जो कि वहां पे ऑक्सीजन डेवलप करेगा इन सीटू रिसोर्सेज से। इन सीटू रिसोर्स होते हैं मतलब जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का इलेक्ट्रोलिसिस का ये प्रोसेस यूज करके ऑक्सीजन डेवलप करेगा, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का इलेक्ट्रोलिसिस किया और उससे ऑक्सीजन पैदा करेगा। जो कार्बन डाइऑक्साइड इसको चाहिएगी ना, वो सरफेस ऑफ कहां से मिलेगी? एटमॉस्फेयर ऑफ मार्स से ही। इसको अर्थ से कोई प्रोडक्ट यूज नहीं करना पड़ेगा, इसलिए इसको इन सितू रिसोर्स कलेक्टर भी बोला गया। ठीक है, चलिए, not in situ research resource utilization experiment, I correct. ठीक है, तो नासा का ये मिशन रहा, परसिवरेंस रोवर इसका नाम रहा। ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेगा मार्स के कार्बन डाइऑक्साइड लेके, मतलब मार्स के एटमॉस्फेयर से रिसोर्स यूज करके, और इसका नाम रखा गया मॉक्सी, जो कि है Mars oxygen in situ resource utilization experiment. ये एक पहला टाइम होगा कि ऑक्सीजन अनदर प्लेनेट पे प्रोड्यूस की जा रही है। अगर ये एक्सपेरिमेंट सक्सेस हो जाता है, एंड now अगर हम बात करें तो ये सक्सेस हो गया है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो गई है, तो अब क्या करेगा, जब नेक्स्ट टाइम हमारा जो रॉकेट मार्स पे जाएगा या फिर जो मिशन मार्स पे जाएगा, वो एक बहुत बड़ा सिमिलरली मॉक्सी का एक जाइगेंटिक रूप लेके जाएगा, क्योंकि अब हमें आगे आने फ्यूचर जब हम कॉलोनाइज करने की बात कर रहे हैं मार्स को, तो हमें ऑक्सीजन की बहुत जरूरत पड़ेगी वहां पे। ठीक है, तो जो मॉक्सी है ये अभी 5 ग्राम ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड से, जो कि 10 मिनट के लिए सफिशिएंट है एक एस्ट्रोनॉट के लिए। ठीक है, आने वाले टाइम में और ज़्यादा बढ़ेगा ये। फिर जो एटमॉस्फेयर है वो 90% कार्बन डाइऑक्साइड है, इसलिए हम वहाँ की ये कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करेंगे, उसको इलेक्ट्रोलिसाइज करेंगे। इलेक्ट्रोलिसिस करने के बाद उससे ऑक्सीजन हम सेपरेट कर लेंगे कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल से। ठीक है, फिर हम बात करें क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पे ह्यूमंस के लिए ऑक्सीजन ब्रीथ करने के लिए भी हेल्पफुल रहेगा, और जो रॉकेट है उसको फ्यूल करने के लिए भी ऑक्सीजन का बहुत बड़ा यूज होता है। ऑक्सीजन इज अ फ्यूल काम करता है रॉकेट्स में। फिर मॉक्सी की बात करें किसके द्वारा डेवलप किया गया है, ये आपका नासा के जो नासा का स्पेस टेक्नोलॉजी मिशन डायरेक्टरेट है and human exploration and operation mission directorate के द्वारा इसको डेवलप किया गया। ये जॉइंट मिशन था नासा का jet propulsion laboratory, MIT Haystack observatory और एमआईटी के department of aeronautics and astronautics का ये जॉइंट वेंचर था। फिर अगर नासा की बात करें तो एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? स्टीव जेरक है और हेडक्वार्टर नासा का कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में। इसके साथ साथ वॉशिंगटन डीसी में दो और हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट है, एक है आईएमएफ का इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और दूसरा आपका वर्ल्ड बैंक का। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि रिसेंटली साइंटिस्ट के द्वारा मिल्की वे का सबसे छोटा ब्लैक होल डिस्कवर किया गया और उसका नाम रखा गया द यूनिकॉर्न। याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है, ये इंफॉर्मेशन आपके लिए इतनी यूजफुल नहीं रहेगी जितना ये रहेगा। आपको सीधा ब्लैक होल का नाम याद रखना है। सबसे छोटा मिल्की वे का ब्लैक होल क्या है? यूनिकॉर्न। और जो सबसे क्लोजेस्ट स्टार रहेगा आपके सोलर सिस्टम से वो कौन सा है? प्रॉक्सिमा सेंटरी, जो कि सिर्फ चार लाइट ईयर्स दूर है। और ये आपका ब्लैक होल जो रहेगा ये 1500 लाइट ईयर्स दूर रहेगा अर्थ से और ये तीन टाइम्स मास है सन का। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे एक कंपनी स्ट्रेटोलॉन्च के द्वारा। इन्होंने वर्ल्ड का और सबसे मोस्ट पावरफुल, सब वर्ल्ड का लार्जेस्ट और सबसे मोस्ट पावरफुल रॉकेट और नॉट रॉकेट स्पेसक्राफ्ट डेवलप किया। आप इसको देख सकते हैं, ऐसा लग रहा है दो स्पेसक्राफ्ट या दो एरोप्लेन को बना के एक पर्टिकुलर स्पेसक्राफ्ट बनाया गया। ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट प्लेन है, ठीक है। वर्ल्ड का लार्जेस्ट एरोप्लेन जिसका नाम रखा गया रॉस, आर ओ सी, ये किसके द्वारा डेवलप किया गया? सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आएगा, स्ट्रेटोलॉन्च के द्वारा, ठीक है। ये दो बार टेस्ट किया गया और काफी हेल्पफुल रहा। इसका आगे आगे यूज जैसे हम देखें तो क्या है, ये ट्रांसपोर्ट कर सकता है हाइपरसोनिक व्हीकल्स को, ठीक। फिर ये क्या है, स्पेस से ही रॉकेट्स को लॉन्च कर सकता है, मतलब एट हाई ऑल्टीट्यूड पे जाके यहाँ से हम डायरेक्ट रॉकेट्स को लॉन्च कर सकते हैं। ये पाँच लाख प-, ये आपका पाँच लाख पचास हज़ार पाउंड का पेलोड भी कैरी कर सकता है और इसकी जो टॉप स्पीड रहेगी वो रहेगी 190 मीटर पर आवर की। इसकी जो पहली फ्लाइट थी वो अप्रैल 2019 में हो गई थी। तो क्वेश्चन क्या बन सकता है इससे कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट एरोप्लेन किन के द्वारा बनाया गया, वो है स्ट्रेटोलॉन्च के द्वारा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे स्पेस एक्स के द्वारा अभी रिसेंटली ड्रैगन कैप्सूल में ये चार एस्ट्रोनॉट्स आपके आईएसएस पे लेके गए थे। आईएसएस मतलब इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे लेके गए थे। तो ये जो ड्रैगन कैप्सूल था अब वापस इसको चार एस्ट्रोनॉट्स को वापस लाया और इसका क्या नाम रहा, रेजिलियंस, ठीक है। तो आईएसएस से ये चार एस्ट्रोनॉट्स वापस आए और ये splash down into the Gulf of Mexico, वहां पे, वहां पे मतलब क्रैश लैंडिंग कह सकते हैं या फिर वहां सीधा उनको लैंड हो गए, जो कि फ्लोरिडा यूएसए में है। ऑलराइट, चलिए जो चार एस्ट्रोनॉट्स है वो हैं Victor Glover, Mike Hopkins, Shannon Walker और शोइची नोगुची। इसके अलावा इसमें बताया गया है फिर आपका कि स्पेस एक्स के द्वारा क्रू वन मिशन के द्वारा ये आपके छः मंथ के लिए आईएसएस स्टेशन पे लेके गए थे। फैल्कन नाइन रॉकेट यूज किया गया था इसमें। ऑलराइट, कहाँ से लॉन्च किया गया था? नासा's कैनेडी स्पेस सेंटर से इसको लॉन्च किया गया था।
एंड अब बोलता बोला जा रहा है कि अबाउट क्रू टू मिशन कि 23 अप्रैल 2021 को SpaceX through its nine Falcon 9 rocket send चार astronauts to the International Space Station. And इसका नाम क्या रहा? क्रू टू मिशन। और कहां से लॉन्च किया गया? ये Kennedy Space Center Florida USA से इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, याद रहेगा। चलिए फिर अगर हम बात करें स्पेस एक्स की, ये 2002 में लॉन्च हुआ था। सीईओ कौन है? Elon Musk. Headquarter California USA है। नासा की बात करें तो ये 1958 में स्टैब्लिश हुआ था और इनके एडमिनिस्ट्रेटर हैं बिल नेल्सन, जो कि फोर्टीन्थ नासा एडमिनिस्ट्रेटर रहेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट भी हम स्पेस एक्स की एक और कंपनी की बात करेंगे कि स्पेस एक्स का प्रोजेक्ट है स्टारलिंक। स्टारलिंक क्या है? ये एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कंपनी रहेगी जो कि आने वाले टाइम में बहुत सारी सैटेलाइट्स एटमॉस्फेयर में लॉन्च करेगी। उन सैटेलाइट्स का काम क्या होगा? ये इंटरनेट प्रोवाइड करेंगी all over the earth, even remote locations पे। जैसे अगर आप लेह लद्दाख में चले जाइए, वहाँ पे आपका प्रॉपर नेट फंक्शंस नहीं करते हैं, तो इवन वहाँ पे ये नेट प्रोवाइड करेंगी। ठीक है, आगे आगे आप पढ़ेंगे कि ये स्टारलिंक किस कंपनी के साथ टाई अप करेंगे, तो ये गूगल के साथ टाई अप करेंगे इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए। और टू बी स्पेसिफिक अगर गूगल की बात करें तो गूगल में भी गूगल क्लाउड सर्विस के साथ ये टाई अप करेंगे ताकि ये इवन रिमोट लोकेशन या फिर आप कह सकते हैं पूरी अर्थ पर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड कर सकें। तो अभी रिसेंटली बात करें तो इन्होंने 60 और सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है ऑर्बिट में, एंड कहाँ से किया? नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से इसको लॉन्च किया। तो इसमें भी आपकी सेम चीज़ बताई गई है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। फिर अगर हम बात करें स्पेस एक्स की, हम देख चुके हैं हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में यूएसए में है और इसके सीईओ हैं एलन मस्क। नेक्स्ट हम बात करेंगे फेसबुक ने कभी app vaccine finder tool launch किया है इंडिया में। फेसबुक ने पार्टनर किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ to launch the vaccine finder tool to the mobile application Facebook. ये ऐप इज अवेलेबल 17 लैंग्वेज में इसको अवेलेबल किया गया और ये पब्लिक को एनेबल और लोकेट करने में हेल्प करती है कि उनके पास कौन-कौन से सेंटर्स पे वैक्सीन अवेलेबल है या लग रही है। इसके अलावा Facebook has announce 10 million US dollar grant to India for its emergency response अगर of COVID nineteen situation. Moving on, next हम बात करेंगे यूरेनियम 214। ये एक आइसोटोप डेवलप किया गया है। ये लाइटेस्ट फॉर्म ऑफ यूरेनियम है जो रिसेंटली डेवलप किया गया साइंटिस्ट के द्वारा। साइंटिस्ट ने अभी रिसेंटली न्यू यूरेनियम आइसोटोप को डिस्कवर किया जो कि यूरेनियम 214 है at the heavy ion research facility China में। ठीक है, ये लाइटेस्ट एवर नोन रहेगा आइसोटोप किसका? यूरेनियम का। The discovery helps to reveal more about the alpha particles जो कि निकलते हैं radioactive elements as they decay. ठीक है, then this is the much lighter than the common uranium isotopes. It has 30 more neutrons than protons, one fewer neutron than the lightest known uranium isotopes, and neutrons and protons have a mass of 1.
मूविंग ऑन, इंपॉर्टेंट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट की। किसकी? चाइना की। कौन सी है? याओगन 34। याद रखिएगा याओगन 34 ये आपकी रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट रहेगी। किसकी? चाइना की। ठीक है, याओगन 34 चाइना की है, सक्सेसफुली लॉन्च किया गया और क्या है? Remote sensing satellite. अगर इसके बारे में बात करें तो किस, कौन से रॉकेट से लॉन्च की गई है याओगन 34? ये आपकी लॉन्ग मैक 4 सी रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया, गोबी डेजर्ट से लॉन्च किया, नॉर्थ वेस्टर्न चाइना में है जो। ठीक है, चलिए चाइना की बात करें तो कैपिटल है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है जिनपिंग, और जो चाइना की स्पेस एजेंसी है वो है सी एन एस ए, जो कि चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन है। एडमिनिस्ट्रेटर रहेंगे उनके, या फिर चेयरमैन की बात कहें, जैसे इंडिया में चेयरमैन के सिवान बोला जाता है, तो वहां पे जो हेड है वो है जैंग कीजेन और हेडक्वार्टर रहेगा बीजिंग चाइना में। ऑलराइट, तो ये है योगान 34 चाइना की remote sensing satellite. Next, next फिर से हम स्पेस एक्स की बात करेंगे कि SpaceX has landed Starship, इनका जो स्टारशिप ये स्पेसक्राफ्ट रहेगा इसका जो फर्स्ट सक्सेसफुल टेस्ट फ्लाइट थी ये पूरी हो गई है। तो एक just additional information. Next, next हम बात करेंगे कि चेन्नई बेस्ड सेंट्रल इंस्टीट्यूट रहेगा जिसका नाम है सी, सी आई बी ए, जो कि है central institute of brackish water aquaculture. इनके द्वारा ना फिशेज में एक डिजीज, डिजीज पाई गई जिसका नाम रहा वायरल नर्वस नेक्रोसिस। इस डिजीज के लिए वैक्सीन डेवलप की गई जिसका नाम रखा गया सीबा नॉर्डवैक आर. ये सीबा नॉर्डवैक आर डेवलप किसके द्वारा की गई? Central institute of brackish water aquaculture, जो कि चेन्नई बेस्ड कंपनी है या इंस्टीट्यूट कह सकते हैं। ठीक है, ये इंडिया में डेवलप की गई पहली वैक्सीन है फॉर वीएनएन डिजीज जो कि फिशेज में पाई जाती है, और वीएनएन की फुल फॉर्म है वायरल नर्वस नर्कोसिस। ठीक है, और इसकी हेल्प किसने की? Indian council of agriculture research के द्वारा इनके हेल्प की गई सीबा की। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे आईबीएम के बारे में। आईबीएम ने अभी रिसेंटली अनवेल किया, मतलब लॉन्च किया वर्ल्ड की पहली 2 नैनोमीटर की चिप। ठीक है, अभी तक जो स्टैंडर्ड साइज रहता है वो अप्रॉक्स 7 नैनोमीटर का रहता है, लेकिन रिसेंटली आईबीएम के द्वारा 2 नैनोमीटर की चिप अभी वर्ल्ड को दी इन्होंने। 1 नैनोमीटर आपकी अगर हम बात करें ten to the power nine nano, ten, एक नैनोमीटर आपका ten to the power nine metre होता है। ठीक है, और इन्होंने अभी जो डिलीवर की है 2 नैनोमीटर की चिप की है। इसका यूज क्या रहेगा कि इससे आपकी जो बैटरी लाइफ है ना 4 टाइम्स हो जाएगी। ठीक है, जो प्रोसेसिंग स्पीड होगी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। इससे ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आने वाले इवन लैपटॉप्स में, इवन मोबाइल में। ठीक है, बैटरी लाइफ पे भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन जो कि आईबीएम है, इन्होंने वर्ल्ड की पहली 2 नैनोमीटर की चिप प्रॉमिस की इनको, and to promise the speed up access to the internet, longer battery life and faster processing time in application. मतलब इवन नेट प्रोसेसिंग की आपकी स्पीड बढ़ेगी, लॉन्गर बैटरी लाइफ होगी, और जो आपका प्रोसेसिंग होती है एप्लीकेशंस को, वो फोन जैसे स्लो रैम कहते हैं, कितनी ज़्यादा रैम उतना ज़्यादा अच्छा फ़ोन, तो ये उसमें बहुत हेल्प रहेगा क्योंकि इसकी प्रोसेसिंग स्पीड काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी।
अभी तक जो मोस्ट एडवांस चिप थी वो सात नैनोमीटर की नोड चिप थी, लेकिन इन्होंने अभी दोनों नैनोमीटर की चिप प्रोवाइड की। इसका जो यूजफुल रहेगा, बेनिफिट रहेगा, वो क्या रहेगा कि फ़ोन, सेल फोन की जो बैटरी लाइफ है ना क्वाड्रपल हो जाएगी, मतलब फोर टाइम्स हो जाएगी। फिर जो slashing of the carbon footprints of the data centers, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो drastical speeding up of laptop functions, मतलब जो आपके लैपटॉप्स हैं उनकी स्पीड पे भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट आएगा। Contributing to faster object detection, मतलब जो सेल्फ ड्राइविंग कार्स होती हैं, जैसे टेस्ला वर्क कर रही है तो टेस्ला का वर्क क्या है, तो वो कैमरास होते हैं बहुत सारे एंड वो ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करके अपने आप गाड़ी चलती है यूजिंग द एआई, तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है ये। फिर अगर हम आईबीएम की बात करें तो सीईओ कौन है, अरविंद कृष्णा। हेडक्वार्टर कहाँ पर है सी इसका आईबीएम का, ये है आपका आर्मोंग यूएसए न्यूयॉर्क में। नेक्स्ट नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको मार्क करके चलिएगा कि अभी रिसेंटली इंटरपोल के द्वारा एक आईडी आर्ट के नाम से एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई। यह आईडी आर्ट का फर्क क्या रहेगा, जो भी आपकी मतलब फेमस आर्ट वर्क होता है या चोरी हो जाता है तो उसको आप इस आईडी आर्ट इस ऐप पर रजिस्टर कर दीजिए, बता दीजिए कि हमारा ये प्रोडक्ट या फिर ये आर्ट हमारी पेंटिंग चोरी हो गई है, तो वो कहीं पे भी वर्ल्ड में अगर कहीं पे डिलीवर हो रही होगी या कहीं बाई की जाएगी तो उसमें या फिर उस पर्टिकुलर एरिया में तो पता लग जाएगा एंड उस चोरी को रोका जाएगा और वो आपका प्रोडक्ट वापस किया जाएगा। तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आर्ट को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। तो एप्लीकेशन का नाम रहेगा आईडी आर्ट। किसके डेवलप डेवलप की गई, इंटरपोल। इंटरपोल का नाम क्या है, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। ये अभी ठीक है। फिर इसका यूज क्या रहेगा, सर्च डाटाबेस की, मतलब कोई भी स्टोलन वर्क ऑफ आर्ट होगा तो पता लग जाएगा उससे। फिर inventory of private art collection की, मतलब आप इन्वेंट्री बना सकते हैं कि जो जो चोरी हुई है in the case of theft तो वो उसमें फीड कर सकते हैं। Report cultural sites which are potential at risk, मतलब जो जो हेरिटेज जहाँ पे जैसे कल्चरल साइट्स हैं, बहुत सारी पेंटिंग्स हैं या और भी आर्ट वर्क हैं, तो उनको मेंटेन करने के लिए, उनका एक डाटा मेंटेन करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है ये। फिर ये अभी जो यूज सक्सेसफुली कहाँ पे यूज की गई, इटली और नीदरलैंड में इसको टेस्ट किया गया एंड वहाँ पे काफ़ी अच्छा सक्सेस रेट मिला। इसके बाद हम बात करेंगे इंटरपोल की, तो हेडक्वार्टर कहाँ पर है, लियोन फ्रांस में, और इनके जो सेक्रेटरी जनरल है कौन रहेंगे, जर्गन स्टॉक। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे सीबीएसई जो कि central board of secondary education है, इनके द्वारा एक ऐप लॉन्च की गई स्टूडेंट्स के लिए for their psycho social wellbeing, मतलब प्रेशर ना ले बच्चे, ज़्यादा स्ट्रेस में ना आए, उनके आगे फ्यूचर की प्लानिंग के लिए। तो ये ऐप क्या नाम रहा इस ऐप का, ये है दोस्त फॉर लाइफ। इस पे क्या है, क्लास नाइन टू ट्वेल्थ के बच्चों के लिए काउंसलिंग सेशंस अवेल किया जाएंगे, जो कि कौन लेगा सेशंस को, ट्रेंड काउंसलर्स या प्रिंसिपल्स ऑफ द स्कूल्स, जो कि एक वीक में तीन टाइम होगा, ठीक है। इसकी कोई कॉस्ट नहीं है, कोई भी बच्चा इस काउंसलिंग सेशंस को ले सकता है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे विनकोव 19 की। ये एक एंटीबॉडी इंजीनियर्ड प्रोडक्ट है जो कि कोविड 19 के ट्रीटमेंट में काफी हेल्प करने वाला है। विन कोविड, विनकोव 19, ठीक है, ये विनकोव 19 किन के द्वारा डेवलप की गई है? हैदराबाद बेस्ड इम्यूनोलॉजिकल कंपनी है विंस बायो प्रोडक्ट्स, इनके द्वारा एंटीबॉडी प्रोडक्ट बनाया गया विनकोव 19। इसको क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए अप्रूवल मिल गया है और ये अप्रूवल कौन देता है? डीसीजीआई के द्वारा, जो कि drugs controller general of India है, इनके द्वारा दिया जाता है। ठीक, चलो नेक्स्ट पे फिर से हम स्पेस एक्स की बात करने हैं कि स्पेस एक्स 2022 के फर्स्ट क्वार्टर में एक सैटेलाइट लॉन्च करेगा, कहां पर? मून पर। और ये जो सैटेलाइट रहेगी ना, इसका नाम रहेगा डॉज वन। डॉज वन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी ज्यादा हाइप मिला हुआ था डॉज। ये डॉज एक आपकी क्रिप्टो करेंसी भी है, आप इसको यहां देख सकते हैं। इसको पंप करने के लिए क्रिप्टो मार्केट में एलन मस्क ने 2022 में लॉन्च होने वाली सैटेलाइट का नाम रखा गया डॉज वन, और ये कहां पे जाएगी? मून पर। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे दुनिया के पहले अनमैन्ड वेसल जो कि नेविगेट करेगा अटलांटिक ओशन के थ्रू, और ये किस पे वर्क करेगा? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे। काफी सारे वहां पे ये डाटा भी कलेक्ट करेगा, जैसे वहां का टेम्परेचर क्या है, क्या क्लाइमेट रहता है अंदर, कौन सी स्पीशीज है, कोई नई स्पीशीज आई है, तो उन सब का डाटा भी लेगा ये, ठीक है। मे, मे फ्लावर 400 नाम रहेगा इस वेसल का। ये फर्स्ट अनमैन्ड वेसल है, मतलब एआई पे वर्क करेगा एंड ये नेविगेट करेगा अक्रॉस अटलांटिक, ठीक है। World's first artificial intelligence ship Mayflower 400 इसका नाम रहेगा, नेविगेट करेगा अक्रॉस अटलांटिक। किसके द्वारा बनाई गई? ऑर्गेनाइजेशन का नाम रहेगा प्रोमेयर, इन कोलैबोरेशन विद आईबीएम के साथ मिलके इसको बनाया गया। क्या करेगा? एक्वेटिक मैमल्स को ट्रैक करेगा, प्लास्टिक देखेगा, मतलब पॉल्यूशन पे स्टडी करेगा, क्या क्लाइमेट रहेगा, कोई नई स्पीशीज आई है तो उस पर भी ध्यान देगा, ठीक है। ये आपका जो एक कंप्लीटली ऑटोनॉमस शिप है, अपने आप चलेगा, 15 मीटर लॉन्ग ट्राइमन दैट वेज 9 टन का इसका वेट रहेगा, ठीक है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और सोलर एनर्जी पर काम करेगा, मतलब इसको एनर्जी कहाँ से मिलेगी? सोलर पैनल से, मतलब डायरेक्टली क्लीन फ्यूल ये लेगा। इसको अभी जो ट्रेन किया गया है 50 मीटर की हाई वेव्स को झेलने के लिए ट्रेन किया गया है। एंड फिर अगर हम आईबीएम की बात करें तो सीईओ कौन है? अरविंद कृष्णा, हेडक्वार्टर है आर्मंक यूएसए। आगे फिर हम बात करेंगे डीआरडीओ के द्वारा अभी रिसेंटली एक आर्टिफिशियली इंटेलिजेंस एल्गोरिदम डेवलप की गई जिसका नाम रखा गया एटमैन एआई। इसका जो काम रहेगा क्या रहेगा, वो करेगा डिटेक्ट कोविड नाइनटीन को चेस्ट एक्सरेज में से, मतलब जो आपका चेस्ट का एक्सरेज होगा उसको इस ऐप पर, ये मतलब एक ऐप होगी या सॉफ्टवेयर होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे वर्क करेगा। इसका नाम है एटमैन एआई। आप इसको वो अपना चेस्ट एक्सरे इसमें डाटा को डाल दो तो वो उसमें से डाटा को स्कैन करके आपके चेस्ट एक्सरे को स्कैन करके बता देगा वेरियस एल्गोरिदम्स के थ्रू कि आपको कोविड नाइनटीन है या नहीं, ठीक है। ये डेवलप किसके द्वारा किया गया है? डीआरडीओ के द्वारा।
मेन यही है। नेक्स्ट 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 हम बात करेंगे नासा का एक रिसेंटली नासा ने एक अपना स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया था जिसका नाम रहा था ओसिरस रेक्स, ठीक है, ओसिरिस रेक्स। इसका काम क्या था, ये जाएगा और इसने मतलब रिसर्च पर्पस के लिए इसको छोड़ा था। एंड इसकी फुल फॉर्म देख लेते हैं, पहले काम भी बताता हूं कि इसने रिसेंटली जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि एस्ट्रॉयड बेनू, याद रखिएगा बेनू नाम से एस्ट्रॉयड, इस पे से सैंपल कलेक्ट किए डर्ट के, स्टोन्स के, एंड ये अपने साथ उसको वापस ला रहा है अर्थ पर ताकि उस पर रिसर्च करी जा सकते, कोई नया मिनरल या फिर कोई लाइफ, ऑर्गेनिक लाइफ हमें वहां मिले इसके लिए, ठीक है। तो ऑरिस रेक्स, ऑरिस रेक्स की पहले तो फुल फॉर्म देख लेते हैं क्या रहेगी। ये है स्पेस, नासा का स्पेसक्राफ्ट था, origins spectral interpretation resource identification security regolith explorer, ठीक है। इस ये ऑरिस एक्स इसका, ऑरिस रेक्स इसका नाम रहेगा, ठीक है। इसने एस्ट्रॉइड बेनू से अपने सैंपल्स कलेक्ट किए और ये 2023 तक अर्थ पे वापस आएगा। आने से पहले ये दो बार सन के चक्कर लगाएगा, ठीक है। और इसके अगर एस्ट्रॉइड बेनू की बात करें, ये 200 मिलियन माइल्स दूर है अर्थ से। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे नासा ने एक्सोइम स्पेस के साथ मिलके एक एग्रीमेंट साइन किया कि हम first private astronaut mission carried करेंगे जो कि एस्ट्रोनॉट्स को कहां लेके जाएगा, आईएसएस पे, जो कि है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे, जनवरी 2022 तक, ठीक है। और इसका नाम रखा गया Axiom mission one, A X one के साथ भी आप इसको याद रख सकते हैं। तो किन दो के बीच में एग्रीमेंट हुआ, यूएस की स्पेस एजेंसी नासा और एक्सोइम स्पेस के बीच, ठीक है। और ये लेके कौन जाएगा इसको, स्पेस एक्स का क्रू ड्रैगन कैप्सूल इसको लेके जाएगा क्रू को आईएसएस पे, और चार क्रू जाएंगे, ठीक है, ठीक हो गया। इसके अलावा याद रखिए the crew will stay on the ISS for आठ डेज के लिए, और जो चार क्रू के नाम है वो है माइकल लोपेज, फिर दूसरे हैं आपके लैरी कॉर्नर, मार्क पैथी और ईटन स्टिब। फिर अगर नासा की बात करें, एडमिनिस्ट्रेटर है बिल नेल्सन, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन यूएसए। नेक्स्ट नेक्स्ट मैंने आपको ये इन्फॉर्मेशन पहले डिस्कस कर चुका हूं अभी ऊपर कि ना स्पेस एक्स कंपनी का जो स्टारलिंक मिशन है, जो कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर रहेंगे आने वाले फ्यूचर में, उन्होंने किस कंपनी के साथ टाई अप किया, उन्होंने गूगल के साथ टाई अप किया। और गूगल का भी कौन सी कंपनी, गूगल का भी गूगल क्लाउड के साथ मिलकर इन्होंने एक टाई अप किया इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। Google Cloud is set to partner with SpaceX to provide cloud services to help deliver high speed internet through SpaceX Starlink satellite. Alright, ये सर्विस आपकी बिफोर द एंड ऑफ 2021 स्टार्ट हो सकती है काफ़ी सारे कंट्रीज में। एंड जो अगर हम फिर बात करें गूगल की, कौन है CEO Sundar Pichai, headquarter California USA. और स्पेस एक्स की बात करें तो सीईओ एलन मस्क, और इसका भी हेडक्वार्टर कहां पर है, यूएसए में।
नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे नासा का जाइंट वेब टेलीस्कोप के बारे में, जिसका नाम रहेगा जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। ये याद रखिएगा, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप आपका दुनिया का सबसे लार्जेस्ट और most powerful space science telescope रहने वाला है, जो कि किसके द्वारा बिल्ड किया गया है, नासा के द्वारा बिल्ड किया गया। एंड बताया जा रहा है जो इसका काम रहेगा ना, ये जैसे हमारा अर्थ, पूरे यूनिवर्स को बोला जाता है कि 13.4 बिलियन ईयर्स ओल्ड है, ये उससे भी पीछे देखेगा एंड हेल्प करेगा डिस्कवर करने के लिए कि हमारे ओरिजिन एग्जिस्टेंस में कैसे आया, जो सीक्रेट्स हैं हमारे यूनिवर्स के वो हेल्प को वो फाइंड आउट करने में हमारी हेल्प करेगा। ठीक है, तो इसका क्या नाम रहेगा, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। ये किसके द्वारा बनाया गया, नासा के द्वारा बनाया गया, और ये वर्ल्ड का largest and most powerful telescope रहने वाला है। ऑलराइट, अगर इसके बारे में बात करें, the telescope has been fitted with 5 metre launch vehicle so as design to be folded in origami style. ये इतना बड़ा है कि इसका जो लाइट को कैप्चर करने के लिए, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये फिन्स या फिर इसके आ, इनको क्या है, खोला जाएगा। ठीक है, ये जैसे खोलेंगे ओरिगेमी स्टाइल में तो ये क्या है, एक बहुत बड़ा एक टेलीस्कोप सा बन जाएगा जो लाइट को रिसीव करेगा। तो उसमें ये सोलर एनर्जी भी यूज करेगा खुद को पावर करने के लिए, एंड काफी सारे इसके और वर्क रहेंगे। ऑलराइट, तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। दुनिया का सबसे बड़ा और मोस्ट पावरफुल टेलीस्कोप अब कौन सा है, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। किन के द्वारा डेवलप किया गया, नासा के द्वारा इसको डेवलप किया गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट काफी भी एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रहेगी, याद रखिएगा कि एक missile warning satellite system develop किया गया यूएस के लिए, जिस रॉकेट एटलस 5 रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया और जिसका नाम रहेगा S B I R S Geo five. ठीक है, मैं फिर से बता रहा हूं, मिसाइल वार्निंग सैटेलाइट सिस्टम रहेगा ये यूएस स्पेस फोर्स के लिए। ऑलराइट, और ये एटलस 5 रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया, S B I R S Geo five इसका नाम रहेगा। यूएलए लॉन्च मतलब यूनाइटेड लॉन्च अलायंस के द्वारा लॉन्च किया गया space based infrared system geosynchronous earth orbit flight 5, जो कि सिब्रिस जियो 5 रहेगा। ठीक है, कहां पे, into the orbit for the US states your United States Space Force के लिए इसको लॉन्च किया गया एटलस 5 रॉकेट के द्वारा, और Cape Canaveral Space Force Station जो कि फ्लोरिडा यूएसए में है उससे इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे ईरान ने अपना स्ट्रॉन्गेस्ट डोमेस्टिक सुपर कंप्यूटर को लॉन्च किया जिसका नाम रहा सिमोर्ग। ठीक है, पूछा जा सकता है कि ईरान का अभी currently strongest domestic super computer कौन सा है, वो है सिमोर्ग। ठीक है, ये बनाया किन के द्वारा गया है, ये बनाया गया है Amir Kabir university of technology के द्वारा इसको बनाया गया। एस्टिमेट रहेगा 173 करोड़ रुपीस का। ऑलराइट, आई रिपीट, सिमोर्ग ईरान का स्ट्रॉन्गेस्ट डोमेस्टिक सुपर कंप्यूटर है, इसका नाम है सिमोर्ग, बनाया गया Amir Kabir university of technology के द्वारा। इसके अलावा आपको इसमें याद रखना है कि एक नए जनरेशन का सुपर कंप्यूटर भी बनाया जा रहा है ईरान के द्वारा, मायरम जिसका नाम रहेगा। ठीक है, M A R Y A M Maryam इसका नाम रहेगा। ये ईरान के मैथमेटिशियन के पीछे और जो साइंटिस्ट थे उनके नाम पे इसको नेमिंग की गई, जिसका नाम था मरियम मिर मिर्जाकानी। ठीक है, ये ईरान में ही डेवलप किया जा रहा है नए दूसरा सुपर कंप्यूटर। तो दो सुपर कंप्यूटर हो गए, एक जो स्ट्रॉन्गेस्ट डोमेस्टिक सुपर कंप्यूटर है अभी सिमोर्ग, और जो नया बनाया जा रहा है वो है मरियम। प्राइम मिनिस्टर की बात करें ईरान के, वो है मुस्तफ़ा अल कदामी और कैपिटल है तेहरान। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इंडियन नेवी ने अपना फर्स्ट डिस्ट्रॉयर जो कि है आईएनएस राजपूत, उसको डीकमीशन कर दिया है 41 इयर्स ऑफ सर्विस के बाद। ठीक है, ये आईएनएस राजपूत आपके किस रेजिमेंट पे था? ये राजपूत रेजिमेंट में कमीशन किया गया था। ये इंडिया का फर्स्ट नेवी शिप है to be associated with Indian army regiment Rajput regiment. ठीक है, ये कहाँ पे था, कहाँ डीकमीशन किया गया है? विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में इकतालीस साल की सर्विस के बाद। और and it is the first ship जिसको anti ship supersonic cruise missile BrahMos से इक्विप करा गया था 2005 में। ठीक है, तो आईएनएस राजपूत को अब डीकमीशन कर दिया है। और एक चीज और, ये इंडिया का पहला डिस्ट्रॉयर था आईएनएस राजपूत। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे डीआरडीओ के द्वारा भी रिसेंटली एक एंटीबॉडी डिटेक्शन किट डेवलप की गई है जिसका नाम रखा गया डिपकोवैन। डिपकोवैन क्या करेगा, आपकी बॉडी में बताएगा कि क्या आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज बनी हुई हैं या नहीं कोरोना की। ऑलराइट, ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा रिसर्च के लिए कि कोई वैक्सीन या फिर अगर किसी व्यक्ति को एंटी वो कोरोना होता है तो उसकी बॉडी में कितने समय तक एंटीबॉडी रहती है, कितने समय बाद उसको वैक्सीन लगवानी चाहिए, या वैक्सीन लगवाने के बाद भी उसके शरीर में कितने समय तक एंटीबॉडी रही। Alright, it is use for sero surveillance. तो ये काफी हेल्पफुल रहेगा। किसके द्वारा बनाया गया? डिपकोवैन, ये बनाया गया डीआरडीओ के द्वारा। ऑलराइट, याद रहेगा। I repeat, Defence Institute of Psychology and Allied Science, a unit under the Defence Research Development Organisation के द्वारा ये डिपकोवैन बनाया गया। और अगर डीआरडीओ में भी स्पेसिफिक रहना है आपको तो Defence Institute of Psychology and Allied Science जो कि डीआईपीएस है, ये डीआरडीओ का ही ऑर्गेनाइजेशन है, इनके द्वारा डिपकोवैन ये एंटीबॉडी किट और एंटीबॉडी डिटेक्शन किट डेवलप की गई। चलिए नेक्स्ट, एक चीज और इसके याद रखिएगा, ये जो है ना काफी हेल्पफुल रहेगा। एंड ये जो किट है ना आपकी सिर्फ 75 मिनट में आपका रिजल्ट दे देगी कि आपकी बॉडी में एंटीबॉडी है या नहीं। और इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो 18 महीने की है और इसको जून 2021 में लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा जो उनका एक इंटरनेट एक्सप्लोरर था, जो आपका वेब सर्च इंजन था इंटरनेट एक्सप्लोरर, उसको रिटायर किया जाएगा 2022 में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रह सकता है कि इंटरनेट एक्सप्लोरर किस ऑर्गेनाइजेशन का है, वो है माइक्रोसॉफ्ट का, और इसकी रिटायरमेंट एज क्या है, 2022 में इसको रिटायर कर दिया जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे नासा के एक मोबाइल रोबोट के बारे में जिसका नाम रहेगा वाइपर। वाइपर की पहले तो आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, ये हम डिस्कस कर चुके हैं पहले। Volatiles investigating polar exploration rover जिसका नाम है वाइपर, ये एक मून मिशन रहेगा जो कि पानी को सर्च करेगा मून के सरफेस पे। ये साउथ पोल पे जाएगा, ये आपका मोबाइल रोबोट साउथ पोल पे मून के लॉन्च किया जाएगा। वहां पे ये जो मतलब डार्क एरियाज है ना जहाँ पे जैसे लाइट नहीं पड़ती सूरज की, तो उस एरियाज में क्या है, वाटर आइस के फॉर्मेट में प्रेजेंट हो सकता है, तो साउथ पोल पर उसके सर्च करेगा ये। तो अगर हम डाटा देखें किसके द्वारा बनाया गया, नासा के द्वारा ये आपका फर्स्ट मोबाइल रोबोट बनाया गया जिसका नाम रहेगा वाइपर। ये 2023 में मून के सरफेस पे भेजा जाएगा। ये क्या रहेगा, आर्टेमिस प्रोग्राम का पार्ट रहेगा। ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा कि वहां पे सरफेस पे क्या वाटर अवेलेबल है, वाइस आइस के फॉर्मेट में हो या कैसे भी हो, वाटर के प्रेजेंस को ट्रेस करेगा ये, ठीक है, वेरी गुड। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं ये चार इंस्ट्रूमेंट जो कैरी करेगा, regolith ice drill, mass super, the mass spectrometer observing lunar operation, the near infrared volatiles and the neuro spectrometer system. तो मेन चीज वापस वही आ जाता है क्वेश्चन पूछने के फॉर्मेट में कि कौन सा फर्स्ट मोबाइल रोबोट है, वाइपर। वाइपर की full form volatile investigating polar exploration rover. किसके द्वारा बनाया गया, नासा के द्वारा। कब लॉन्च किया जाएगा, 2023 में। कहां पर, मून पे लॉन्च किया जाएगा। काम क्या रहेगा कि पानी को सर्च करने का। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे एक फेक बस्टर सिस्टम डेवलप किया गया आईआईटी रोपर पंजाब और मोनाश यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, ठीक है। ये आपका फेक बस्टर सिस्टम क्या रहेगा, ये डिटेक्ट करेगा कि कोई आपके फेस को यूज करके क्या कहीं वर्चुअल कॉन्फ्रेंस ले रहा है या फिर आपका फेस को एडिट करके कहीं सोशल मीडिया पे आपको डिफेम कर रहा है या आपका कोई जोक बना रहा है, आपके ऊपर मीम बना रहा है, ठीक है। एडिटिंग जो फेक डिटेक्शन होता है उसके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, ठीक। तो ये इसका नाम है फेक बस्टर, आईआईटी रोपर पंजाब के द्वारा, Indian Institute of Indian Institute of Technology Ropar Punjab और मोनाश यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया के द्वारा इसको बनाया गया। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of affairs cloud dot com या फिर हमारा नंबर 9677333862 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.